जैस्री किष्णा राधे राधे जीवन में बहुत सारा धन भला किसी नहीं चाहिए हर कोई चाहता है और लॉंग का एक छोटा सा उपाय जो आपके जीवन में धन के समस्या को तुरंध दूर करने में सक्षम है जी है दोस्तों ये सच है तो हम आपको वैसे तीन उपाय की तीथी मानी जाती है आप धन ब्रधी के लिए एक लाल कपड़ा लें और ये काम आप सुभा सुभा कीजिएगा अब इस लाल कपड़ा में पांच लॉंग बिल्कुल साबूत होना चाहिए उसमें रखे और पांच कोडियां रख दें मालक्षमी के सामने और एक मंत्र है और फिर इस लाल को बांध कर अपने तीजोरी में रख दें आप देखेगा जितने भी धन आपके कहीं भी ब्लॉक हो गए हैं लोग पैसे वापस नहीं कर रहे हैं वो करने लगेंगे आपके जीवन में धन की बहुत प्रेसानी है वो भी दूर होने लगेगी ऐसा उपाय ब में आप घर से आफिस जा रहे हैं अपने वेबसाई के अस्थल पर जा रहे हैं कोई भी बहुत जरूरी काम से घर से निकल रहे हैं तब अपने मुख्य दूर पर दो लॉंग रख दें अब इस पर पैर रखकर आगे बढ़ जाए और वापस पीछे मुण कर मत देखिएगा आपकी जो धन में आपके बेबसाई में आपके जॉब में जो परिसानी थी बाधाएं थी वो दूर हो जाएगी वैसे तो धन की मुश्किलों से बचने के लिए सबसे अच्छा है आप सरसों के तेल में दो लॉंग डाल कर हरुमान जी की आरती करें अगर हरुमान जी के होते हैं दूसरी बात अगर आपके आस पास कोई नदी हो तालाब हो तब यह उपाय आप जरूर कीजिए यह सभी उपायों का रामबान उपाय है करना क्या है एक पान का पत्ता ले और बिल्कुल साब सुथरा सुन्दर सा तोड़ना नहीं है पान के पत्ते को हरे रंका दे अपने दोनों हथेली में रखकर कहें कि प्रभू जीवन में जितनी भी परिशानी है हम इस लौंग के जरिये पानी में प्रवाहित करते हैं आप हमारी तकलीफों को दूर करें और धन आने लगे कि जीवन सुचारू रूप से चले यकीन मानिए आपके जीवन की धन की पर परिशानी दूर हो जाएगी और सारी परिशानिया इस लौंग और पान के पत्ते के सहारे पानी में बहता चला जाएगा बहुत दूर और फिर सब कुछ अच्छा और अच्छा बहतर होता चला जाएगा ये चोटे चोटे उपाए जीवन में धेर सारी खुसिया लाने के ल तो अपने कीचन में जो नमक रखते हैं जिसे आप खाना बनाते हैं उसमें दो लॉंग डाल कर जरूर रखिए ताकि माता लक्षमी की आपके ओपर क्रिपाब बनी रहे और आपका नमक भी पॉजेटिव रहे हर एक सुब और सुब घटनाएं घट में घटे फिलालम आपसे विदा लेते हैं हर हर महादेव